नमस्कार स्वागत आपका न्यूस वोल इंडिया मैं आपके साथ मैहू पारूरतियागी एक नज़र डालेंगे उत्राखंड की खबरों पर उत्राखंड में कोरोना के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं ऐसे में सरकार की तरफ से तमाम कदम भी उठाय जा रहे हैं लेकिन इस बीच सीम तीरज सिंग रावत ने लोगों को राम नौमी की शुबकामनाई दी तो वहीं पूर्व सीम त्रिवेन सिंग रावत ने देश रुवासियों को हार्दिक शुबकामनाई दी हैं मुख्य मंतरी ने कहा कि मर्यादा पुर्षवत्म राम का जीवन हमें मर्यादा की पालन त्याग और साहस की प्रेंड़ना देता है आए हम भगवान श्री राम के इन गुनों को अपने जीवन में अपनाने का स्री राम के दिखाए मार्ग पर चलकर ही एक आदर्स समाज और राष्ट की अस्तापना की जा सकती हैं आए हम सब मर्यादा पुर्षोतम स्री राम के इनी गुनों को अपने जीवन में आत्म साथ करने का शंकल्प लें सभी परदेश वासी सर्दा पूर्वक और हर्सोला से राम नौमी मनाएं लेकिन ध्यान रहे इस दोरान कोविड को लेकर सरकार द्वारा तैक गाइड लाइन का कड़ाई से पालन करें वहें उत्रखन में कोरोना की मामले जिस तरह से बढ़ रहे हैं उसे देखते हुए पूर्वसीम त्रिवेंद सिंग रावत ने चिंता जाहिर की है पूर्वसीम ने कहा है कि राजसका ने उचित कदम उठाए हैं और ये लोगों को समझना होगा कि उनकी स्वास्ते को ध्यान में रखका पैसला लिया गया है पूर्वसीम ने कहा कि कोविड वैक्सीन को अनिवारे करना चाहिए पूर्वसीम प्रिवेन सिंग रावत ने इस सरकार को सुचाव देती हुए कहा कि इस समय उत्रक्षन प्रदेश वासियों की सुरक्षा सबसे उपर है और बाकी के काम बात में देखे हमारे जो ब्योस्ताएं थी उस समय लगबग पच्चीस हजार प्लस लोगों की कुल ब्योस्ताथी जिसमें आइसोलेशन वार्ड थे क्वारंटीन सेंटर थे और जो हमारे अस्पताल थे और जो प्राइवेट अस्पताल हमने लिये थे कुछ होटल्स भी लिये थे तो कुल मिलाकर ये ब्योस्ताथ हमारे पास थी लेकिन जिस तरह से आज केस बढ़ रहे हैं कल जैसे तीन हजार प्लस केस चले जाना और पॉजिटिविटी रेट 3.66 ये सामने जो आया है ये हालात को बया करने के लिए काफी है ये ये भी हमको संदेश दे रहे हैं कि हमको अत्रिक्त सतरकता बरतने की आवसिता है अत्रिक्त सतरकता बरतने की आवसिता है ऐसे में जहां एक तरफ कोरोना से जंग जारी है वहीं राम नौमी पर मंदिरों में लोकों की भीर भी नहीं देखने को मिली देरदून से नियूस वोल इंडिया के लिए आशी इश्रमोला की रिपोर्ट कोरोना के प्रकोप के चलते प्रसेद राम नौमी का त्योहार भी फीका दिखाई दिया हल्दवानी के मंदिरों में अक्सर राम नौमी के दिन भारी भीर होती है साथ ही कई जगा भंधारा भी लगाया जाता है लेकिन इस बार कोरोना के चलते मंदिरों में बेहत कम श्रधालू की संख्या दिखाई दी और कोविन-19 के नियमों के अंतगत ही मंदिर के पुजारीयों ने पूजा अर्चनक ही लोग कोरोना के बढ़ते मामलों के बाद अपने घरों में ही त्योहार मना रहे हैं बंदिरों के दर्शनों को लगने वाली भीर बिल्कुल भी नहीं दिखाई दी शेहर के सबसे प्राचीन देवी बंदिर में भी भगतों की काफी कम भीर दिखाई दी उतरखंड में कोरोना संक्रमन की दूसरी लहे और भी ज्यादा घातक होती जा रही है प्रदेश में पहली बार 24 घंटे के अंदर 3,129 संक्रमन मरीज मिले हैं वही 27 मरीजों की जान चली गई साथ ही एक्टिव केस की संख्या भी 21,000 के पार हो चुकी है 734 मरीजों को ठीक होने के बार डिस्चार्ज किया गया है प्रदेश में अब तक 1,29,205 संक्रमन मरीज आ चुके हैं ऐसे में प्रसाशन ने भी हालात को देखते हुए पावंदिया सक्त कर दी हैं देखिए इगे रिपोर्ट उत्रखंड में कोरोना के मामले लगतार बढ़ते चा रहे हैं इसलिए राज्यसरकार को सक्त पावंदियां भी लगानी पड़ रही है बढ़ते संक्रमन को देखते हुए प्रसाशन ने एक और नई गाइडलाइन चाली की है इस गाइडलाइन के रुसार नियमों को और भी कड़ा और लोगों पर प्रतिबंद लगाने वाला किया गया है नई गाइडलाइन के रुसार अब सभी सिक्षिन संसान स्कूल अगले आदेश तक पूरी तरह से बंद रखने के निर्देश दिये गए हैं इस गेलावा रातरी कर्फ्यू का समय भी बढ़ा दिया गया है यानि कि अब शाम को साथ बज़े से सुबे पांच बज़े तक कर्फ्यू जारी रहेगा इस दोरान कोई भी व्यक्ति घर से बाहर नहीं निकल सकता खास बात ये है कि सरकार ने अब शेहरी शेत्र में आवश्चक सिवाव से जुड़े कार्यालों को छोड़कर सबी कार्यालों को दिन में दो बज़े के बाद बंद करने के आदेश दिये गए हैं दरसार उत्राखन में पिछले 24 घंटे में दो हजार से ज़्यादा नए केस सामने आए हैं एक्टिब केसों के संख्या बढ़कर 18,000 के पाफ चली गई है साड़े 13,000 से ज़्यादा लोग होमा इसलेशन में हैं तो 5,000 से ज़्यादा मरीज होस्पिटल में भरती हैं हालाग को देखते हुए नई गाइड डाइन्स चारी की गई है सुआसर विभाग की रिपोर्ट के मताबएक मंगलवार को 25,012 सैंपलों की जांच रिपोर्ट नेगर्टिव आई है प्रदेश में सक्री मरीजों की संख्या 21,014 पहुँच गई है वहीं अब तक 19,19 मरीजों की कोरोना के चलते जान चली गई है निउस बॉल इंडिया के लिए रिश्यू केस से संजर शर्मा की रिपोर्ट लालकुआ शेहर की यातायात विवस्ता को बहतर करने और बढ़ती सरक दुरगटनाओं की रोकथाम के लिए यातायात अपर पुलेस अधिक्षा को कोतवाल लालकुआ ने नैशनल हाईवेक के आठ संबंदे इस्थानों का अंडिक्षिन कर अवश्यक दिशा निदेश पुलिस को दिये है उत्राखन के राज्य मार्ग और नैशनल हाईवेक की इस्तिती क्या होती है इसकी बानगी तस्वीरों के जरीए कई बार आपके सामने आ चुकी है हल्दवानी सिलालकुआ तक नैशनल हाईवेक 109 पर काफी दुरगटनाएं होती है इसी को लेकर यहां यातायात अपर पुलिस अधिक शक देवेंद्र पिंचा और कोतवाल संजे कुमार ने नैशनल हाईवेक 109 पर संबंद दुरगटना इस्तानों का निरिक्शन किया साथ ही इस्तानी पुलिस को दुरगटना रोकने के लिए दिशा निर्देश भी दिये इस दोरान उन्होंने कोतवाले शेतर के मोटा हल्दू स्थेद गैस प्लांट के अलग-अलग खड़े वहानों को खताने और गलत तिशा में चल रहे स्टोन क्रेशक के वहानों और क्रेशक के खिलाफ कारवाई करने के भी निर्देश दिये इसके लावा उन्होंने शेहर के मुखे सडकों पर दुकानदारों द्वारा किये चारहे अतिकर्मन को खटाने के निर्देश भी पुलस अद्विकारियों को दिये हैं अधिक ताकि एक्सिडेंट पर रोकता हम और देखिए पहला तो होता है कि जो लिंक रोड है जो हाई पर मिलने स्पीड ब्रेकर लगते हैं इसके अलावा जो मेरर होते हैं वो लगते हैं वो सब चिज़े कहां किसी जीवर तो को अफी देखी जा रही है जहां आमें लगता पहले जिम्दारी है वो अगर अगर हम देखा जाए तो एनेच की या पीड़ोड की जो बना रहे हैं साथ या जो गया देशनता उनकी भी रहते हैं जो एक डिश्टी लेवल में डिश्टी में साब के नितितों में एक सदक प्रुक्षय समीदी उसके हर महीने बैटे पुलिस प्रसाशन द्वारा दुर्गटना रोकने के लिए हाईवे के किनारे स्पीड ब्रेकर दुर्गटना बोर्ट जागरुपता अभ्यान के साथ सा चेकिंग अभ्यान भी चलाय जा रहा है जिससे दुर्गटनाओं में कमी आई है वहीं पुलिस अदिक्षक के इस निरिक्षन के बास सरक दुर्गटनाओं में अंकुष्ट लगाने में पुलिस को कामियापी मिलेगी नियूस पॉल इंडिया के लिए लालकुआ से धर्मेंद आर्वेक रिपोर्ट पॉडी के जुलादिकारी डॉक्टर विजे कुमार जोगडंडे पैडल स्यू पट्टी के अयाल गाउं पहुंचे जाओं उन्होंने गेहूं की फसल की कताई और क्रॉप कटिंग का जैसल या इस दोरान उन्होंने ग्रामिनों की समस्याइं भी सुनी और उनके निराकरन क कास्वाशन भी दिया देखिए ये रिपोर्ट पैडूलस्युपट्टी में आयाल गाउं में हमने आज क्रॉप कटिंग का करवाई करमपन ने किया है और आप के माध्यम से चोल के क्रॉप क्रॉप कटिंग और की मिटेशन के connected क्राङ़ का में उत्ने क्ल scout किया होता है उसका ल्गोजंगा क्ल में 11 किलो 820 ग्राम का हमको वजन प्राप्त हुआ है और भी बहुत सरे खेतों में प्रेक्रिया अपना रहे हैं क्रॉप कटिंग का जो लाव होता है कभी शेत्र में उत्पातन जब कम हो जाता है तो शासन को इसी आखडो के आधर पर अपनी नीती बनाने में सहायता प्राप् शेत्र अधिकारे अपने-अपने EVS हैसिलदार और कानूंग ने है कर आए क्रॉप कटिंग कारवाई पूर संपन न होसकता बाविश्यम से आधर पर कोई योजनभी शासन दारा स्विकृत करके लागध सकता है जुले के जिन जिन खेतों में गेहूं की फसल लगाई गई थी उन खेतों की नपत कर फसल कटाई के जरिये गेहूं उत्पादन का संपून डेटा तयार किया जा रहा है। जुले के संपून डेटा को जुटाए जाने के बाद पूरा डेटा को साशन को एक आप के जरीए भेचा जाएगा जिसके जरीए शाशन को खादान संबंदेद योजना तया करने में आसानी होगी और काश्टकारों को भी उनकी मेहनत का दाम अच्छे से मिल पाएगा न्यूस वर्ल इंडिया के लिए पौडी से भगवान सिंग के रिपोर्ट रुड़के के सिवल लाइन कोत्वाली शेत्र के बेलहा गाउन निवासी एक बुज़ूर्ग विद्वा महिला ने गाउन के ही पूर प्रधान सचिन पर बेटे को रोक कर जान से मानने और धमकी देने का आरोप लगाया है क्या है पूरा मामरा देखे इस रिपोर्ट में सचन एक भू माफिया है जो लोगों की जमीनों पर कब्जा कराता रहता है इतना ही नहीं पूर्व प्रधान पर बार बार धमकी देने का भी आरोप पिरित पक्ष के तरफ से लगाया जा रहा है सचोव कर दो अ कि अगाया लगाओ कर देखे लगाया जालेक्त कि अपना कि यहां थी आपना कर देखे ना वाग वाद दो अब लेकिन अब लेकिन कारवाई कब तक होगी ये देखने वाली बात होगी रुड़की से निउस्वोर्ल इंडिया के लिए शुब गहर की एक पॉट देश में आज राम नॉमी कत्योहार मनाय जा रहा है लेकिन कोरुना के चलते तमाम पावंदियों के बीच कहीं भी कोई बड़ा कारेकरम नहीं किया गया रिशिकेश शहर के एक मातुर रगुनात मंदिर में राम नौमी का त्योहार बड़े ही साधारन धंग से मनाया गया रिशिकेश शहर के एक मातुर रगुनात मंदिर में राम नौमी का त्योहार बड़े ही सुक्षम रूप से मनाया गया वैसे तो हमेशा बड़ी धूमधाम से रामची का जरमदिर मनाया जाता था लेकिन कुरोना काल के चलते इस महमारी सिवचने के लिए बहुती सुक्षम रूप से भगवान को निकट गंगाजी में इसनान करा कर मंदिर में स्थापित कर दिया गया साथ ही हलका सप्रसाथ विद्ण कर भगवान की आर्थी करके विद्रिट किया गया इस में हम लोग आते हैं और इसमें सवारी निकलती है हर साल गंगाजी इसनान कराया जाता है सब कुछ होता है मंदिर के संचालक राहुल शर्मा ने बताया कि कुरोना काल में शुब शुद रूप से कुरोना के अलावा और कोई रास्ता नहीं था लेकिन भगवान के जर्म को पताना भी था इसलिए तन्ना में स्तान करा का भगवान को पुने मंदिर में स्थापित कर दिया गया गया कि रामनौमी जो सुक्षम तरीके से जो है मनाई जाए इसके लिए भगवान का अस्नान तत्वस्चाज जो है भगवान की आरती और परसाज वित्रने कारेकरमी रखा गया बता दें हर सार इस मंदिर में बड़ी धूम धाम से रामनौमी का त्योखार मनाया जाता था दोली में बिठा कर नगर भ्रह्मन भी रामची को कराया जाता था जहां तहां लोग भगवान के फूल माला पुश्प वर्षा से स्वागत करते थे लेकिन इन दो सालों में इस सरह का कोई भी कारेकम नहीं हो पाया न्यूस वोल इंडिया के लिए रिशिकेश से संजर्श शर्मा की रिपोर्ट रिशिकेश के माया कुंड में त्रिवेनी घाट के पास सुबा उस समय प्रतफरी मच गई जब दूसी मन्जिल पर मौझूद एक कैफे में आग की लप्टे उठती लोगों ने देखी तेज हवा चलने की वज़ा से आग तेजी से पहल गई और पूरा कैफे जल कर राख हो गया रिशिकेश के माया कुंड में त्रिवेनी घाट के पास दूसी मन्जिल पर बने एक कैफे में संदिक पर सित्यों में आग लग गई भटना में कैफे के अंदर रखा कीमती सामान चल कर राख हो गया बता दें सुबर करी 5 बचे लगी आग की घटना से आसपास के शेत्र में अफ रतफरी मच गई थी तेज हवा चलने की वज़ा से आग तेजी से फैलती हुई दिखाई देने लगी सूचना पर पहुँची फायर ब्रिगट की टीम ने करी मशकत के बाद आग पर काबू पा दिया चट्मर चट्प महने चटके हमने आग भजाए गई आग चट्मे चट्मने के बाद विछाए लुड़ धेखा की पेडोम מनगाए गया पानी का फिर एमने पीड हमंने पें पी पूछा जाएगा तभी इसके बारे में जानकारी मिल पाई। न्यूस वर्ल इंडिया के दिये रिशी केश से संजेश शर्मा की रिपोर्ट। उत्रखन की खबरों में फिलार कली बस इतना ही लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से चुड़े रहने के लिए आप देखते रहें न्यूस वर्ल इंडिया।